मुझे बूख लगिया जिराफ, मैं तुम्हे खाना खिलाते हैं, जैर तुम भूगे हो खाऊ ये, बौट यमी है यम, स्वादिश, मैं तुम्हे पाई बुलाऊंगी ठीक है, हो गया अब पैं खाना खा रही है तुम्हेसी हो गए कितना यमी है दोस्ते, मैं आज बहुत खुश हूँ, आज हम सफारी पे जा रही है चलो चली बाई बूरा हुआ, लाईन ने बफलो को खा लिया अरे बापरे तुराब ना है सामिना इना, एए वक्का वक्का एए सामिना इना, पाक वेया तुराब अफ्रिका हुमारा अफ्रिका अने का मक्जद था कि हमेरा अफ्रिकान कभीली से मिलना था बहुत अच्छे दैरी इस गाम में बहुत सारे बच्चे थे हम उनकी लिए कपड़ों का एक सूट केस लेके आए देखो में तुम्हारे लेके आ रहे वो कितने खोश है उन्हें सच में कपड़े चाहिए थे खिलो रे जब हम आखरी चीचे भाट रहे थे तब थोड़ी हल्चल होने लगी कईयों के पास पर आप कपड़े ही नहीं थे सबको चल्दे शांत हो गया और बच्चे ने मेरे लिए काना दाया ये बोल रहे हैं हाँ हमें किंडर कार्डन क्लास में जा रहे हैं यहाँ छोटे बच्चे पढ़ने के लिए आते है ये एक लाइब्रेरी की तरह है छोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए मैं स्फोल के लिए फ्र्यांज लेकर रहे हैं तैंक य्वेर्य मार्ट बस यसे चबाते हैं हाँ बस चबाना है बच्चे रोच तांप्रश करो यह इनका घर है यह हमारा घर है तो आजाओ हम अंदर खाना बनाते हैं बात्रूम यहाँ पर है उन्होंने मुझे अपना घर दिखाया जो कि गोबर और लकड़ी से बना है और यहाँ पर सारे बर्तन रखे हैं फिर उन्होंने एक याद करी खरीदने के लिए कहा जो उन्होंने खुद बनाई थी मुझे खरीदने की ज़रूरत नहीं है पर मैं खरीदूंगे डोनेशन के लिए यह स्कूल के लिए फिर मिनेंगे अब हम दोस्त है बाई हमने सफारी जारी रखी हाती वो देखो जिराव बहुत सुन्दर है हाई ना अस बहुत क्यूट होते हैं बट अभी लांज के ताइम है मेरे पास्ता से ये तुमारे लिए काफी अच्छ है वहाँ देखो वहाँ रख जाते हैं अब घर जाने का समय पर मैं जरूर वापस आउंगी बाई देखो यह कौन है क्या तुम्हें पता है यह कौन है यह है एक आमाडिलो आमाडिलो सवाना यह जंगल में रहते हैं और यह है एक चोटा कंगारू सिर्फ चार महीने का सारे बंदर बहुत पालतू है और इन्हें इंसानों के साथ रहना बहुत पसंद है यह कितना क्यों था लीमर के बारे में कुछ मज़दार तथ्य इनकी पूँच इनके शिरीफ से ज़ादा लंबी होती है मुझे नहीं पता था ऐसा होगा यह हैं सरवल यह बहुत प्यारे हैं और यह बिल्कुल भी पालतू नहीं है परी ने खेलना पसंद है बिल्कुल जैसे बिल्लियां और यह यहां कौन है यह एक जिराफ है जिराफ पालतू जानवर नहीं है यह जानवर जंगल में रहता है इसलिए इसके सामने जाने पर आपको बहुत ध्यान रखना पड़ता है तो अब समय है जाने का